हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Kavnoor Kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं शाही matar makhana ki sabji, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में डालेंगे तीन कप मखाना और उसे हम धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट तक अच्छे से रोस्ट करेंगे ताकि उसमें से सारी नमी निकल जाए। हमारे मखाने अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल के और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें डालेंगे सोलह से बीस लहसुन की कली, बड़े टुकड़ों में कटा हुआ अदरक और इसे हल्का भून लेंगे। इसमें डालेंगे बड़े टुकड़ों में कटा हुआ तीन बड़े प्याज और इसे भी दो मिनट तक पकाएंगे। अब हम इसमें डाल देंगे बड़े टुकड़ों में कटे हुए टमाटर, छः से सात हरी मिर्च और आधा चम्मच नमक। इससे जो हमारे टमाटर है जल्दी से गल जाएंगे और इसे अब हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी और इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। हमारा मसाला भुन चुका है। इसे हम थोड़ी देर ठंडा करेंगे और मिक्सी के जार में डाल के एक स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। हमारी पेस्ट अच्छे से और बहुत ही स्मूथ तैयार हो चुकी है। अब हम एक पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। इसमें डालेंगे एक टुकड़ा दालचीनी का और दो से तीन तेज़पत्ता और इसमें जो हमने पेस्ट बनाई थी वो सारी डाल देंगे। अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए भुनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच देगी मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक। जहाँ पे हम ये भी ध्यान रखेंगे कि हमने नमक पहले भी डाला हुआ है। इन सबको अब हम अच्छे से तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा सारा मसाला ऑयल ना छोड़ दे। हमारे मसाले ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। इस, इसमें डालेंगे एक कप पानी और इसमें एक अच्छे से उबाल आने देंगे।
अब मसाले में अच्छे से उबाल आने लगा है। इसमें डालेंगे हम पंद्रह से सोलह काजू की पेस्ट और इसे अच्छे से हम मसाले के साथ मिला देंगे और दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी और इसमें डाल देंगे एक बाउल मटर और इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए ढक के अच्छे से पकाएंगे। अब हमारे मटर अच्छे से हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी। इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे रोस्ट किए हुए मखाने और इसे भी हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। शाही matar makhana ki sabji बनके बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल प्रेस करें ताकि आपको मेरी आगे आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.